वीडियो की शुरुआत एक सवाल से करेंगे कि आज तक आपका सामना कितने तरह के भूतों से हुआ है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये सवाल क्यों कर रही हूं, तो आपको बता दें कि आज इस वीडियो में आपको एक डिफरेंट किस्म के भूत से मिलाएंगे जिसके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे, पर यह जानने के लिए आपको वीडियो को अंत तक जरूर देखना पड़ेगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं New India Live और आपके साथ मैं हूं सलोनी शिवा। आपने अभी तक कई तरह की नौकरियों के बारे में सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी भूतिया नौकरी के बारे में सुना है? अगर नहीं तो आइए आपको बताते हैं कि भूतिया नौकरी जो बेरोजगारों के लिए चैलेंज का नया ट्रेंड बनता जा रहा है, आखिर क्या है। दरअसल मौजूदा समय में अमेरिका में सरकारी आंकड़ों के मुताबिक करीब 90 लाख नौकरियां अवेलेबल हैं, लेकिन वहीं अगर एक जॉब सीकर से पूछेंगे तो उनके हाल बेहाल है, उन्हें कहीं नौकरी नहीं मिल रही है। लाखों जॉब पोस्टिंग के बावजूद भी उनके पास नौकरी नहीं है। ऐसा इन भूतिया नौकरियों की वजह से ही हो रहा है। तो आइए जानते हैं कि क्या है घोस्ट जॉब। भूतिया नौकरी या घोस्ट जॉब ऐसी नौकरियां होती हैं जो कंपनियां ओपनिंग्स तो निकालती हैं लेकिन इनको भरना नहीं चाहती हैं। वर्कफोर्स इंटेलिजेंस फर्म रेवेलियो लैब्स के मुताबिक ऐसी नौकरियां पहले भी निकलती थीं, लेकिन कोरोना के बाद कई इंडस्ट्रीज में घोस्ट जॉब लिस्टिंग की घटनाएं दोगुनी हो गई हैं। यानी कंपनियां दिखाने के लिए तो ओपनिंग निकालती हैं, लेकिन वास्तव में इसके लिए हायरिंग नहीं करती हैं। जॉब घोस्टिंग के आंकड़ों ने लेबर टर्नओवर सर्वे पर संदेह को बढ़ावा देने में मदद की है, खासकर जब फेडरल रिजर्व ने इसे महत्वपूर्ण सबूत के रूप में इस्तेमाल करना शुरू किया। कई बार कंपनियां अपने यहां नौकरियों का डेटा दिखाने के लिए ही सिर्फ इस तरह की ओपनिंग्स निकाल देती हैं। ज्यादातर कंपनियां जब लेबर मार्केट डाउन होता है तब ऐसी ओपनिंग्स निकालती हैं। वहीं नौकरी की पोस्टिंग और नौकरी के अवसर निश्चित रूप से दो अलग-अलग फैक्टर हैं। इंडीड हायरिंग लैब के फाइनेंशियल रिसोर्स के चीफ निक बंकर के मुताबिक एक ऐसी चीजें जब सामने आती हैं तो उनकी कमियां या मामले ज्यादा दिखाई देते हैं। ऐसा ही मामला जूम कॉल और मास्क मैंडेट पर भी सामने आया था। उस समय लेबर स्टैटिस्टिक्स ब्यूरो की तरफ से छपी मंथली जोल्ट्स रिपोर्ट ने इस मामले में खूब सुर्खियां बटोरी थी। उस समय जॉब मार्केट मजबूत था और कोविड रिलीफ फंड का लाभ उठाते हुए लाखों अमेरिकियों ने नौकरी बदलने या लेबर फोर्स को पूरी तरह से छोड़ने का फैसला किया था। जूम कॉल और मास्क मैंडेट के पीरियड को दी ग्रेट रेजिग्नेशन का नाम दिया गया था। बीएलएस के अनुसार पिछले साल भूतिया नौकरियां अपने चरम पर थीं। उस दौरान मार्केट में 12 मिलियन से ज्यादा नौकरियां मौजूद थीं, यानी हर एक बेरोजगार पर दो नौकरियां थीं। इंडीड और दूसरी जॉब साइट्स जैसे माइक्रोसॉफ्ट के लिंक्डइन और जिप रिक्रूटर इंक जैसे जॉब सर्चिंग साइट्स ऐसी घोस्ट जॉब की जांच करके ही नियुक्तियां निकालती हैं। वो अपनी लाखों लिस्टिंग को जांचने के लिए तकनीकी और ह्यूमन रिसोर्स दोनों का इस्तेमाल करती हैं ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि वो एक जेन्युइन नौकरी के रिक्रूटमेंट के लिए पोस्टिंग कर रही है। जुलाई में बीएलएस डेटा के मुताबिक अमेरिका में लगभग 8.8 मिलियन ओपनिंग थी, जो मार्च 2022 के पीक से लगभग 27 फीसदी कम थी। अगस्त का डेटा अक्टूबर में जारी होने वाला है। हालांकि गवर्नमेंट शटडाउन के कारण इसकी संभावना कम लग रही है। तो वहीं बड़े अमेरिकी कंपनियों ने रिसेशन के चलते हाल के महीनों में छंटनी की है, साथ ही हायरिंग रेट को भी स्लो डाउन कर दिया है। वहीं जिन्हें वे हायर कर रहे हैं उनकी ज्वाइनिंग डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें New India Live.